अधिकी वारदात मंडी के व्यापारी का गोदाम आया चोरों के निसाने पर तीन लाग से अधिक सर्सो गोदाम से चुरा कर ले गए चोर पहले बैंकों के एटियम को तो अब व्यापारियों के गोदाम को चोर निसाना बना रहे हैं बीती राद को चोरों ने मंडी छेतर में एक अनाज व्यापारी के गोदाम से लाखो रुपए के सरसों के अनाज पर हाथ साफ कर पुलिस गस्त की पॉल खोल दी आपको बता दे कि ये मंडी में अनाज दाने का व्यापार करने वाले मोहित गोयल का मंडी रोड नमबर दो पर गोदाम है बीती राद को अग्यात चोर उसके गोदाम का सटर उखाड और गेट तोड़ कर गोदाम में गुसे और गोदाम में रखी सरसों के कट्टे एक वाहन म ले गए सुबह उधर गुजर रहे लोगों ने गोदाम का सटर तूटा हुआ देखा तो व्यापारी को घटना की जानकारी दी सूचना पर व्यापारी अपने गोदाम पहुंचा तो उसके होस उट गए उसके गोदाम से एक बार फीर चोरों ने सरसों पर हाथ साब कर दिय था व्यापारी मोहित ने पुलिस को घटना की सूचना दी सूचना पर थाना दिकारी महाबीर परसाद पुलिस जापते के साथ मोके पर पहुँचे और घटना इस तलका मोका मुएना किया पुलिस ने गोदाम के आसपास के इस्तानों पर लगे सिसी टीवी केमरे भी खंगा ले हैं आपको बता दे कि इसी व्यापारी के गोदाम में करीब दस माह पहले भी इसी परकार चोरी की वारदात हो चुकी है जिसका खुलासा करने में पुलिस आज तक काम्याब नहीं हो पा बाद व्यापारी अब देहसत में नजर आ रहे हैं कि मेरा कोदाम का शेटर फाड़ दिया रिशी में से पतास कट्टे के गरीब सर्षों निकाड़ ले लिए अनुमानी तलाकती इसके तीन लाद रुपए सर्षों गी और चोरों को पगड़कर कारवाई करी लिए पहले भ सब्सक्राइब करें रहे हैं और उनकी केमत लगबग तीन साड़ दीन के आसपास पास पगड़ने बिल्कुल पर्यास जारी है आसपास के जो CCTV केमरेज हैं जो संदिग्द हैं उनसे पूंच ताच की जाएगा पहले भी इस गोदा में सर्थ चोरी हुई है यह जानकारी मिली आप बता रहे हैं कि लगबग के दस मेनी असाल पहले चोरी हुई उस समझ में भी जाच की जाएगा